आप सभी का आपके अपने YouTube channel super concept classes में स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास टेंथ के मैथ का चैप्टर नंबर बारह पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल। यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको कुछ फॉर्मूला बताऊंगा और साथ ही साथ एमसीक्यू क्वेश्चंस भी बताऊंगा। और देखिए यहाँ पर मैं आपको जितना एमसीक्यू क्वेश्चंस बताऊंगा, यानी कि जितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बताऊंगा, अगर आप ये सब कर लेते हैं ना तो इससे बाहर आपका Exam में जाने वाला नहीं है। और हर एक कंसेप्ट को मैं आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझाऊंगा। और देखिए यहाँ पर मैं आपको जो फॉर्मूला बताने वाला हूँ, सबसे पहले मैं आपको वृत्त का फॉर्मूला बताऊंगा कि वृत्त का जितना भी फॉर्मूला होता है, फिर अर्धवृत्त का फॉर्मूला बताऊंगा, फिर त्रिज्यखंड का बताऊंगा, वृत्तखंड का बताऊंगा, चाप वगैरह जो भी फॉर्मूला होता है ना वृत्त से रिलेटेड, हर एक चीज को इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ एमसीक्यू क्वेश्चंस को भी डिस्कस करेंगे। तो चलिए एक एक करके हर एक चीज को बहुत ही सिंपल तरीके से समझते हैं। देखिए फॉर्मूला आपको याद नहीं करना है, फॉर्मूला आपको याद नहीं करना है, बल्कि अगर आप इस चीज को समझ लेंगे ना तो आप हर एक चीज के फॉर्मूले को आप बहुत ही आसानी से लिख सकते हैं। ठीक है, तो आप लोग वीडियो पर बने रहें, मैं आपको हर एक चीज को बहुत ही अच्छे तरीके से समझाता हूं। देखिए ये जो आप चित्र देख पा रहे हैं, ये हमारा वृत्त का एक चित्र है। ठीक है, यहाँ पर हमारा क्या होता है, केंद्र होता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, ओ बोलते हैं। अब ये जो केंद्र हुआ, यहाँ से कहीं पर भी अगर आप एक लकीर खींचेंगे, मतलब कुछ इस प्रकार से यहाँ पर खींचिए, यहाँ पर खींचिए, यहाँ पर खींचिए, कहीं पर भी खींच लीजिए, यहाँ खींचिए, जहां मर्जी है आप खींच लीजिए। तो ये जो होता है इसी को हम लोग बोलते हैं त्रिज्या, यानी कि आर बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, त्रिज्या बोलते हैं, यानी कि आर बोलते हैं। बात समझ में आया? मतलब ये हमारा हो गया केंद्र ओ, और कहीं पर भी अगर आप इस प्रकार से लकीर खींच देंगे तो इसको हम लोग बोलते हैं त्रिज्या आर। उसी प्रकार से मान के चलिए आप इधर खींचिए, या फिर अगर आप इधर भी खींचते हैं तो इसको भी हम लोग क्या बोलेंगे, आर ही बोलेंगे। मतलब यहाँ से लेकर आप यहाँ तक खींचिए इसको भी आर बोलेंगे, और यहाँ से लेकर यहाँ तक खींचिए तब भी हम लोग इसको क्या बोलेंगे, आर ही बोलेंगे। तो ये तो हमारा पूरा क्या हो गया, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये हमारा क्या हो गया, आर हो गया। या फिर यहाँ से लेकर यहाँ तक ये हमारा क्या हो गया, आर हो गया। और देखिए अगर यहाँ से लेकर यहाँ से लेकर पूरा यहाँ तक, यहाँ से लेकर पूरा यहाँ तक, अगर इसको अगर हम लोग डिस्कस करें ना तो इसको हम लोग कहते हैं डी, यानी कि व्यास कहते हैं। बात को समझ लीजिए पूरा, मतलब इस छोर से इस छोर तक, मतलब यहां से लेकर यहां तक कंप्लीट, इसको हम लोग क्या कहते हैं, व्यास कहते हैं। क्या कहते हैं, व्यास कहते हैं। तो आप खुद देख लीजिए, एक जो व्यास है, मतलब अगर कहने का मतलब यहां से लेकर यहां तक ये जो डंडी है ना, ये डंडी यहां से लेकर यहां तक, ये जो पूरा पूरी डंडी है, इस डंडी को हम लोग क्या बोलेंगे, डी बोलेंगे। तो एक जो डी होता है दो आर के बराबर है, मतलब एक जो डी है ये क्या है, दो आर के बराबर है। बात को समझ लीजिए, एक डी जो है वह क्या है, दो आर के बराबर है, मतलब एक डी जो होगा ये एक आर और ये एक आर, दो आर के बराबर होगा। तो यहां से हमारा एक फॉर्मूला बन गया क्या, व्यास बराबर दो गुने त्रिज्या। देख लीजिए कितना सिंपल तरीके से फॉर्मूले को आप याद कर सकते हैं। तो डी बराबर क्या हो गया, दो गुने त्रिज्या। और इसी फॉर्मूले को हम लोग लिख सकते हैं, जैसे देखिए यहाँ पर क्या है, डी बराबर टू are है, तो इसको हम लोग बोल सकते हैं ना टू are बराबर डी। तो यहाँ से अगर हम लोग आर निकालेंगे तो आर बराबर क्या हो जाएगा, डी बटा दो हो जाएगा, क्योंकि गुना है, गुना को उल्टा भागा तो डी बटा दो हो जाएगा। तो आर का फॉर्मूला हमारा बन गया, देखिए आर बराबर क्या हो जाएगा, डी बटा दो हो जाएगा। तो यहाँ से एक फॉर्मूला बन गया, यहाँ से एक फॉर्मूला बन गया। बात क्लियर है, समझ में आ रहा है? आगे मैं ये हर एक फॉर्मूले को आपको लिख के बता दूंगा, आप लिख लीजिएगा, अभी आप समझ लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस चित्र को देखिए ध्यान से, यहाँ पर ये जो आप चित्र देख पा रहे हैं ये हमारा वृत्त का चित्र है, ठीक है। और ये देखिए इसी वृत्त का ये आधा चित्र है जिसको हम लोग बोलेंगे अर्धवृत्त। क्या बोलेंगे? अर्धवृत्त बोलेंगे। बात को समझ लीजिए, ये हुआ हमारा वृत्त और ये हुआ हमारा अर्धवृत्त। अभी आपको हर एक चीज बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आएगा। जैसे कि मैंने कहा ये हमारा केंद्र ओ होता है, यहां से यहां तक ये जो है ये हमारा क्या है, त्रिज्या आर है। बात क्लियर? ठीक है। अब देखिए जैसे मान के चले हम लोग यहाँ पर है, मान के चले हम लोग यहाँ पर है, फिर यहाँ से हम लोग इस प्रकार से एक चक्कर काट के कुछ घूम घाम के घूम घाम के यहाँ पर फिर से अगर हम लोग यहाँ पर आ जाते हैं, बात समझ में आया? मतलब यहाँ से हम लोग स्टार्ट करते हैं और एक चक्कर काट कर कुछ इस प्रकार से ऐसे घूम घूम के अगर हम लोग आ जाते हैं तो इसको बोलते हैं परिमाप। इसको क्या बोलते हैं? परिमाप बोलते हैं। और वृत्त का जो परिमाप होता है, वृत्त का परिमाप, देखिए वृत्त का परिमाप का जो फॉर्मूला होता है क्या होता है, टू पाई आर होता है। क्या होता है वृत्त का परिमाप? टू पाई आर. और परिमाप को हम लोग परिधि भी बोलते हैं, ठीक है। आप वृत्त का परिमाप बोलिए या फिर वृत्त का परिधि बोलिए, इसका जो फॉर्मूला होता है टू पाई आर होता है। वृत्त का परिमाप बोलिए या फिर वृत्त का परिधि बोलिए, ठीक है। तो ये क्या होता है, टू पाई आर होता है। मतलब यहाँ पर जैसे हम लोग है, ये जो चक्कर इस प्रकार से हम लोग काट के जैसे आए ना, ये जो बाउंड्री वाला पोर्शन है, बाउंड्री वाला, इसको हम लोग बोलते हैं, क्या बोलते हैं, परिमाप बोलते हैं, यानी कि पेरीमीटर बोलेंगे। और ये अंदर का ये जो पूरा ये जो एरिया है ना, ये जो आप देख पा रहे हैं, ये जो पूरा चीज है, पूरा अंदर वाला जो पोर्शन आपको दिख रहा होगा, इसको हम लोग बोलते हैं क्षेत्रफल। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, क्षेत्रफल। और वृत्त का क्षेत्रफल का जो फॉर्मूला होता है, वृत्त का जो क्षेत्रफल होता है, इसका जो सूत्र होता है क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. बात समझ में आया? वृत्त का परिमाप टू पाई आर, परिमाप बोलिए परिधि बोलिए, दोनों का फॉर्मूला एक ही होता है। और वृत्त का जो क्षेत्रफल होता है क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है। तो ये तो हुआ हमारा वृत्त में, लेकिन अर्धवृत्त में कुछ चेंज है जो कि आपको समझना है। देखिए अगर हम लोग बात करें अर्धवृत्त के क्षेत्रफल के ऊपर, ठीक है, अर्धवृत्त का क्षेत्रफल अगर देखें, ठीक है, मैंने आपको क्या बताया, देख लीजिए आप इस चीज को समझ लीजिए। ये तो हमारा क्या था, ये हमारा वृत्त है, ये हमारा वृत्त है, और इसी का आधा भाग, इसी का आधा भाग ये क्या है, हमारा अर्धवृत्त है। तो यहाँ पर ये हमारा ये केंद्र वो हो गया, और देख लीजिए यहाँ से यहाँ तक ये हमारा क्या हो गया, आर हो गया। उसी प्रकार से यहाँ से यहाँ तक क्या हो गया, हमारा आर हो गया। अगर क्षेत्रफल का बात करेंगे तो मतलब ये वाला एरिया का बात हो रहा है, तो ये वाला एरिया क्या है, देखिए मतलब ये देखिए ये पूरा एरिया था तो ये हमारा आधा एरिया है। तो मतलब एरिया का अगर बात करें यानी अगर क्षेत्रफल का बात करें तो इसका ये आधा है। तो वृत्त का क्षेत्रफल कितना है, पाई आर स्क्वायर है, तो पाई आर स्क्वायर का हम लोग आधा कर देंगे तो पाई आर स्क्वायर बट्टा दो। इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, अर्धवृत्त के क्षेत्रफल में कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम कहाँ होगा अभी मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए यहां पर तो कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ, ठीक है, वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा, पाई आर स्क्वायर बट्टा दो। लेकिन अगर बात करें अर्धवृत्त के परिमाप का, अर्धवृत्त का परिमाप, तो यहां पर आपका कंफ्यूजन हो सकता है। इस चीज को आपको समझ लेना है। देखिए बच्चों बात को आप अच्छे तरीके से समझिए। मैंने परिमाप में क्या बोला, ये जो बाउंड्री पोर्शन है ना, मतलब जैसे मैंने यहाँ से स्टार्ट किया था और एक चक्कर काट काट के कुछ इस प्रकार से जैसे हम लोग यहाँ पर ही रिटर्न आ जाते हैं, तो इसी को हम लोग बोलते हैं परिमाप। उसी प्रकार से मान के चलिए कि देखिए जैसे अगर यहाँ से आप, जैसे यहाँ से लेकर यहाँ, यहाँ, यहाँ से आप चलना स्टार्ट कर रहे हैं तो इसी प्रकार से आपको आना है, कुछ इस प्रकार से, इस प्रकार से आएंगे तो आपको यहाँ पर इस प्रकार से आपको चलना पड़ेगा। देखिए ये जो एरिया अभी हमने कवर किया था, ये देखिए मगर बात किया जाए तो इसका ये आधा वाला एरिया है, ये आधा वाला, ठीक है, ये आधा वाला एरिया तो हम ले ही रहे हैं, लेकिन प्लस पॉइंट क्या है, हम लोग ये लाइन भी ले रहे हैं। देखिए बात को समझ लीजिए, ये तो आधा वाला ये तो ले ही रहे हैं, ये आधा वाला जो है ना, ये आधा वाला इसको तो ले ही रहे हैं, और ये वाला भी तो हम लोग एक्स्ट्रा ले रहे हैं। ये जो एक्स्ट्रा है यहाँ पर एक आर और यहाँ पर एक आर, ये दो आर भी तो हम लोग एक्स्ट्रा ले रहे हैं। बात समझ में आया कि नहीं आया? बिल्कुल आ गया होगा शायद आपको। बात को फिर से एक बार समझ लीजिए। देखिए यहाँ पर हम है, हमको यहाँ से इस प्रकार से चल के जाना कहाँ तक है, यहीं तक आना है। तो यहाँ से यहाँ तक अगर हम लोग आए तो ये क्या हुआ, आधा परिमाप हुआ। तो आधा परिमाप क्या हो गया, जैसे टू पाई आर का अगर आधा करेंगे तो टू पाई आर बटा क्या हो जाएगा, दो, आधा करने से दो से भाग देंगे जोड़। अब देखिए यहाँ पर ये वाला लाइन भी तो ऐड हो रहा है ना, अगर मान के चले यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे फिर से दोबारा अगर हमको यहीं पर आना है तो ऐसे ही तो चलेंगे ना, इस प्रकार से इधर हमको चलना है। तो अगर इस प्रकार से चलेंगे तो देखिए यहाँ पर तुम्हारा केंद्र होता है, तो यहाँ पर एक आर और यहाँ पर एक आर, दो आर, तो यहाँ पर दो आर हमारा क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा, तो दो दो कट जाएगा, तो बचा क्या यहाँ पर पाई आर जोड़ टू आर. बस यही बात आपको समझना था, यही बात आपको समझना था। ऐसे होता है फॉर्मूला, रटने से कुछ नहीं होता है, समझने से हर एक चीज हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, इसे आप याद भी रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कैसे बनता है वो चीज मैंने आपको बता दिया। आगे देखिए यहाँ पर आगे हम लोग डिस्कस करते हैं, जैसे कि हमारे पास एक वृत्त है। देखिए अगर वृत्त का जैसे कि मैंने आपको बताया ये हमारा केंद्र होता है, यहाँ से यहाँ तक हमारा ये जो होगा व्यास बोलिए पूरा को, ठीक है, और इसको हम लोग अगर इस प्रकार से कर देते हैं, मतलब अगर एक वृत्त को अगर हम लोग इस प्रकार से चार भाग में अगर बांट देते हैं तो ये जो पहला भाग होता है इसको बोलते हैं प्रथम चतुर्थांश। क्या बोलते हैं, पहला चतुर्थांश, ठीक है, जिसको इंग्लिश हम लोग बोलते हैं क्वाड्रेंट। तो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये हमारा सेकंड क्वाड्रेंट, ये हमारा थर्ड क्वाड्रेंट और ये हो गया हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट। देखिए अगर इसका अगर आप क्षेत्रफल निकालेंगे ना, कोई सा भी, मतलब इसका निकालिए या फिर आप इसका निकालिए या फिर आप इसका निकालिए या फिर आप इसका निकालिए, मतलब किसी भी अगर आप एक चतुर्थांश का क्षेत्रफल निकालते हैं तो चतुर्थांश का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, देख लीजिए ये क्या है, चतुर्थांश का क्षेत्रफल, ठीक है, चतुर्थांश का क्षेत्रफल। तो चतुर्थांश का क्षेत्रफल आपका कैसे हो जाएगा, देखिए ये तो पूरा पूरी हमारा वृत्त ही तो है ना, और वृत्त का क्या ये एक भाग है, मतलब चार भाग का ये एक भाग रहा ना, तो क्या हो जाएगा वृत्त का क्षेत्रफल, वृत्त का क्षेत्रफल, और ये क्या है चार भाग का एक भाग है, यानी चार से आपको भाग दे देना है, क्योंकि यहाँ पर कुल मिलाकर चार ही तो टुकड़ा हुआ है ना, एक टुकड़ा, दो टुकड़ा, तीन टुकड़ा, चार टुकड़ा, इसलिए चार से भाग दे रहे हैं। तो वृत्त का क्षेत्रफल बटा चार, तो वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर बटा चार, या फिर इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं कि एक बटा चार गुना पाई आर स्क्वायर, जो बोलिए। देखिए नीचे चार, इसीलिए इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं। तो जो चतुर्थांश का जो क्षेत्रफल होता है कुछ इस प्रकार से होता है। बात क्लियर हो गया, समझ में भी आ गया। चलिए आगे डिस्कस करते हैं। यहाँ से अब जो हमारा है ना, अब सीखने वाला बात है यहाँ से, ठीक है। अब देखिए यहाँ से हम लोग पढ़ने वाले हैं चतुर्थांश तो हो ही गया हमारा। अब पढ़ेंगे त्रिज्यखंड, वृत्तखंड, लघु त्रिज्यखंड, लघु वृत्तखंड और चाप, इतना चीज पढ़ने वाले हैं। तो देखिए जैसे कि ये हमारा होता है केंद्र, बात समझ में आया, ये हमारा क्या होता है केंद्र। तो यहाँ पर जैसे मान के चलिए हमने एक त्रिज्या दे दिया और यहाँ पर हमने एक त्रिज्या दे दिया। अब ये जो इलाका मिला ना, ये वाला इलाका जो मिला, ये वाला इलाका, बात को समझ लीजिए, ये जो इलाका मिला इसको हम लोग बोलते हैं त्रिज्यखंड। क्या बोलते हैं, त्रिज्यखंड बोलते हैं, त्रिज्यखंड।
तिर्यखंड, और अगर इसका क्षेत्रफल निकालेंगे तो इसको बोलते हैं तिर्यखंड का क्षेत्रफल। तो तिर्यखंड का क्षेत्रफल कैसे होगा देख लीजिए। और यहाँ पर, यहाँ पर ये जो चीज़ है ना, यहाँ पर एक कोण बनता है, यहाँ पर एक कोण बनता है, और ये जो कोण बनता है कितना बनता है, थीटा कोण, थीटा कोण बनेगा। आगे मैं जब क्वेश्चन डिस्कस करूंगा आपको और अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगा। तो तिर्यखंड का जो क्षेत्रफल का सूत्र होता है क्या होता है, थीटा बटा 360 डिग्री गुना पाई आर स्क्वायर, ये होता है तिर्यखंड का क्षेत्रफल। आप तिर्यखंड का क्षेत्रफल बोलिए या फिर लघु तिर्यखंड का क्षेत्रफल बोलिए, क्या बोलिए, लघु तिर्यखंड का क्षेत्रफल, लघु तिर्यखंड का क्षेत्रफल, तो वही होगा, वही होगा, ठीक है, मतलब वही होगा, थीटा बटा तीन सौ साठ डिग्री पाई आर स्क्वायर ही होगा। लघु तिर्यखंड बोलिए या फिर तिर्यखंड बोलिए, दोनों का फॉर्मूला क्या होगा आपका, एक ही होगा। यहीं पर अगर हम लोग बोल दें दीर्घ तिर्यखंड का क्षेत्रफल, क्या बोले, दीर्घ, ठीक है, यहाँ पर दीर्घ का बात हो रहा है, दीर्घ तिर्यखंड का क्षेत्रफल, दीर्घ तिर्यखंड का क्षेत्रफल। अभी दीर्घ कौन वाला हुआ देखिए, ये तो हमारा हो गया लघु, और जो बाद बाकी जो बच जाता है उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, दीर्घ बोलेंगे। अब आप खुद बोलिए, जैसे कि हमारे पास पूरा वृत्त है, अगर पूरा वृत्त में अगर हम लोग इस चीज को अगर गायब कर दें, मतलब ये टुकड़ा को अगर हम लोग हटा दें तो, तो यही वाला शेष रह जाएगा ना। मतलब क्या है, दीर्घ अगर निकालना है हमको तो क्या करेंगे, वृत्त के क्षेत्रफल में, यानी कि वृत्त का जो क्षेत्रफल होगा उसके क्षेत्रफल में किसको माइनस कर देंगे, तिर्यखंड का जो क्षेत्रफल होगा उसको माइनस कर देंगे, यानी कि तिर्यखंड का क्षेत्रफल इसमें माइनस कर देंगे। तिर्यखंड का क्षेत्रफल अगर माइनस कर देते हैं तो यहाँ से हमारा हो जाएगा वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर, और तिर्यखंड का क्षेत्रफल होता है थीटा बटा तीन सौ साठ डिग्री और ये पाई आर स्क्वायर। बस ये हो गया। आप चाहे तो नोट डाउन कर लीजिए, और लास्ट में मैं थोड़ी देर बाद ही आपको हर एक फॉर्मूला का एक लिस्ट देने वाला हूं, आप लोग ले लीजिएगा। क्लियर है, बात समझ में आया कि नहीं आया? तो ऐसे आपको करना है। तो यहाँ से हमारा तिर्यखंड क्लियर हो जाता है। अब स्टार्ट करते हैं हम लोग वृत्तखंड, ठीक है। तो देखिए वृत्तखंड क्या होता है। देखिए वृत्तखंड को समझना बहुत ही सिंपल होता है, ठीक है। कैसे समझना है देखिए, जैसे कि मैंने आपको क्या बताया, ये हमारा वो होता है जिसको हम लोग केंद्र बोलते हैं। यहाँ पर जैसे कि मान के चलिए, जैसे ये हमने तिर्यखंड बनाया था कुछ इस प्रकार से था कि नहीं था, तो यहाँ पर यहाँ पर अगर मान के चलिए अगर हम लोग एक डंडी दे दे तो ये वाला जो होगा ना, ये वाला, ये जो एरिया है ना, ये वाला एरिया, इसी को हम लोग बोलते हैं वृत्तखंड। इसको क्या बोलते हैं, वृत्तखंड। क्या बोलेंगे, वृत्तखंड। तो आप वृत्तखंड का क्षेत्रफल निकालेंगे तो निकालेंगे कैसे, देखिए बहुत ही सिंपल है। वृत्तखंड क्या है, कुछ नहीं है, देखिए बात को समझ लीजिए। जैसे कि ये मान के चलिए अगर हमारा ये त्रिभुज है तो ये जो होता है ये हमारा होता है तिर्यखंड, ये ऐसा अगर रहेगा तो इसको हम लोग बोलेंगे तिर्यखंड, ठीक है। और अगर ये जो हमारा तिर्यखंड है और यहाँ पे देखिए इस प्रकार से अगर हम लोग बना देंगे तो यहाँ पर एक त्रिभुज भी बन जा रहा है, देख लीजिए यहाँ पर एक त्रिभुज भी बन जा रहा है, बात को समझिए। तो अगर त्रिभुज ये ये जो त्रिभुज बना है यहाँ पर आप देख पा ही रहे होंगे, तो ये देखिए पूरा हमारा क्या था, तिर्यखंड था। और तिर्यखंड में अगर हम लोग इस त्रिभुज को अगर हटा देंगे तो सिर्फ और सिर्फ हमारा यही वाला इलाका बच के रहेगा। बात को समझ लीजिए अच्छे तरीके से। देखिए मैं यहाँ पर क्या बोल रहा हूँ आपको, ठीक है। देखिए ये तो हमारे क्या था, पूरा पूरा एक तिर्यखंड था। तो तिर्यखंड में अगर हम लोग इस त्रिभुज के क्षेत्रफल को अगर हम लोग हटा देंगे ना तो हमारा क्या बचेगा, सिर्फ ये वृत्तखंड बचेगा। तो वृत्तखंड का क्षेत्रफल निकालना कैसा है, तो पहले आपको तिर्यखंड का क्षेत्रफल निकालना पड़ेगा। तो तिर्यखंड का क्षेत्रफल होता है थीटा बटा तीन सौ साठ डिग्री और ये पाई आर स्क्वायर, ठीक है। और देखिए यहाँ पर ये जो त्रिभुज है, त्रिभुज का ये जो फॉर्मूला हो जाएगा क्या हो जाएगा, one by two R square sine theta. Actual में क्या होता है, one by two into A into B into sine theta होता है, ठीक है। ये होता है त्रिभुज का क्षेत्रफल। तो यहाँ पर देखिए इसका भी वैल्यू क्या आर है, इसका भी वैल्यू क्या आर है, क्योंकि त्रिज्या है तो आर आर ही होगा। तो यहाँ से ए का मान भी आर, बी का मान भी आर, तो इसीलिए क्या हो गया वन बाई टू का one by two R into R into sine theta. तो ये हो जाएगा आपका one by two, one by two R square sine theta. बात समझ में आया? तो कुछ इस प्रकार से निकालेंगे और ये हमारा हो गया वृत्तखंड का क्षेत्रफल। देखिए कितने सिंपल तरीके से हमने आपको बता दिया वृत्तखंड का क्षेत्रफल, आपको रटने का जरूरत नहीं है यहाँ पर। आगे देखिए, अगर वृत्तखंड का क्षेत्रफल बोला जाए तब भी आपको यही लिखना है, और अगर लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल बोलेगा तब भी आपको यही लिखना है। देखिए लघु बोला जाए या फिर सिंपल सा वृत्तखंड बोला जाए तो बात एक ही है। और अभी मैंने आपको बताया अगर दीर्घ बोला जाए तो, दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल बोला जाए तो कुछ नहीं करना है, दीर्घ वृत्तखंड, ठीक है, दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल। तो आपको सिंपल सा वही करना है। पहले हम लोग क्या करेंगे, वृत्त का क्षेत्रफल लिखेंगे, वृत्त का क्षेत्रफल, और वृत्त के क्षेत्रफल में क्या करेंगे, जो वृत्तखंड का क्षेत्रफल आया है उसको घटा देंगे, बस कहानी खत्म। वृत्तखंड का क्षेत्रफल तो हमारा एक चीज निकल जाएगा। तो वृत्त का क्षेत्रफल हमारा क्या है, पाई आर स्क्वायर माइनस वृत्तखंड का क्षेत्रफल अभी हमने निकाला क्या है, थीटा बटा तीन सौ साठ degree pi R square minus one by two R square sine theta. देखिए कितना सिंपल है फॉर्मूला लिखना, बहुत ही सिंपल है, इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। समझ में आ गया, कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, हर एक चीज को आप अच्छे तरीके से समझ लीजिए। चलिए मैं इरेज कर देता हूं, अभी मैं आपको लिखने के लिए मौका दूंगा, आपको टेंशन नहीं लेना है। आगे देखिए, जैसे ये हमारा वृत्त है, ये हमारा केंद्र हो गया वो, ठीक है। यहाँ से जैसे ये हमारा एक त्रिज्या हो गया, यहाँ से हमारी एक त्रिज्या हो गया, और इसको हम लोग पूरा को क्या बोलते हैं, इस पूरा को हम लोग बोलते हैं त्रिज्यखंड। और यहाँ पर अगर हम लोग इस प्रकार से एक दे देते हैं तो यहाँ पर ये जो बनता है इसको हम लोग बोलते हैं वृत्तखंड। और देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक, इस बात को समझ लीजिए, मतलब ये जो लाइन है ना, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला, देखिए यहाँ पर ये जो चीज़ है ना, ये वाला चीज़, ये जो चीज़ है ना, इसको, इसी को हम लोग बोलते हैं चाप। इसी को क्या बोलते हैं, चाप बोलते हैं। क्या बोलते हैं, चाप। तो चाप का जो लंबाई होता है ना, एक सेकंड में अच्छे तरीके से लिख देता हूँ थोड़ा, चाप की लंबाई, चाप की लंबाई, इसका जो फॉर्मूला होता है देखिए सिंपल है। देखिए अभी जो हमने त्रिज्यखंड में लिखा, क्या लिखा था, थीटा बटा 360 डिग्री, यहाँ पर पाई आर स्क्वायर हमने लिखा था। लेकिन यहाँ पर जो चाप है, चाप के लिए सिर्फ और सिर्फ हम लोग क्या लिखेंगे, टू पाई आर ही लिखेंगे। क्या लिखेंगे, थीटा बटा 360 डिग्री टू पाई आर. और इसको हम लोग कुछ इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, थीटा बटा 360 डिग्री इंटू ये जो टू पाई आर है ना, यहाँ से काट देंगे तो दो के दो, अठारह दूनी छत्तीस यानी कि एक सौ अस्सी, तो थीटा बटा एक सौ अस्सी डिग्री इंटू पाई आर भी बोल सकते हैं, कोई गलती नहीं होगा। तो इस प्रकार से आप हर एक फॉर्मूले को देख सकते हैं और याद कर सकते हैं। ऐसे तो याद तो नहीं करना है, मैंने तो आपको हर एक चीज़ को बहुत ही अच्छे तरीके से समझा दिया, शायद आप समझ गए होंगे। चलिए यहाँ पर मैं एक बार समरी दे देता हूँ कि मैंने अभी तक आपको क्या क्या पढ़ाया। तो जो जो पढ़ाया आप लोग एक बार नोट डाउन इसको, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। जैसे त्रिज्या बराबर क्या होता है, व्यास बटा दो यानी कि आर बराबर डी बटा दो, व्यास बराबर होता है दो गुने त्रिज्या यानी कि डी बराबर टू आर.
वृत्त की परिधि टू पाई आर, वृत्त का परिमाप टू पाई आर, वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर, अर्धवृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा, सिर्फ वृत्त का क्षेत्रफल बटा दो कर देंगे, यानी कि पाई आर स्क्वायर बटा दो। अर्धवृत्त का परिमाप कैसे होगा, तो वृत्त का परिमाप बटा दो और यहाँ पर टू आर ऐड हो जाता है, कुछ इस प्रकार से लिखेंगे। आप चाहे तो इसको इसको काट भी सकते हैं, और काट देंगे तो क्या बचेगा, पाई आर जोड़ टू आर, पाई आर जोड़ टू आर बचेगा। सिंपल है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए चतुर्थांश का क्षेत्रफल तो एक बटा चार गुना वृत्त का क्षेत्रफल तो एक बटा चार गुना पाई आर स्क्वायर, इसको हम लोग बोल सकते हैं पाई आर स्क्वायर बटा चार। तिर्यकखंड का क्षेत्रफल थीटा बटा तीन सौ साठ डिग्री पाई आर स्क्वायर, लघु तिर्यकखंड का क्षेत्रफल तो थीटा बटा तीन सौ साठ डिग्री पाई आर स्क्वायर, दीर्घ तिर्यकखंड का क्षेत्रफल तो पाई आर स्क्वायर माइनस तिर्यकखंड का क्षेत्रफल, जो कि अभी मैंने आपको बताया, आपको टेंशन नहीं लेना है। आगे देखिए वृत्तखंड का क्षेत्रफल तो थीटा बटा तीन सौ साठ degree pi r square minus one by two r square sine theta. लघु वृत्तखंड बोला जाएगा तब भी आपका वही होगा, दीर्घ वृत्तखंड बोला जाएगा तो पाई आर स्क्वायर माइनस वृत्तखंड का क्षेत्रफल, और अगर चाप की लंबाई पूछा जाएगा थीटा बटा तीन सौ साठ डिग्री टू पाई आर बोलिए, या फिर थीटा बटा यहाँ पे देखिए दो से कट जाएगा तो ये बचेगा एक सौ अस्सी डिग्री और यहाँ पर पाई आर. बस कितने सिंपल तरीके से मैंने आपको समझा दिया, शायद आप समझ सकते हैं। अब चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, यहाँ से कुछ क्वेश्चन है। और देखिए ये तो हमारा पार्ट वन रहा, इसके बाद और एक पार्ट आएगा जहां पर हमारा पार्ट टू रहेगा, और जो पार्ट टू होगा ना हमारा, उस पार्ट टू में हम लोग डिस्कस करेंगे क्या, तो वहां पर हम लोग त्रिज्यखंड, वृत्तखंड और चाप का जो भी क्वेश्चन होगा वहां पर डिस्कस करेंगे। आज सिंपल से हम लोग वृत्त और अर्धवृत्त का जो परिमाप है, क्षेत्रफल है, व्यास, त्रिज्या, वही रिलेटेड जो भी क्वेश्चन होंगे उसको आज के इस वीडियो में डिस्कस कर लेते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है हमारे पास, एक वृत्त का व्यास चौदह सेंटीमीटर है तो उसकी परिधि होगी। देखिए यहाँ पर व्यास दिया है, ठीक है, देखिए आप बना लीजिए, यहाँ पर डी कितना दिया है, चौदह दिया है, तो आर निकालेंगे तो आर बराबर क्या होता है, डी बटा दो होता है, यानी कि चौदह बटा दो हो जाएगा, दो एक दो, दो सत्ते चौदह, कितना आ गया, सात आ गया। अब यहाँ वृत्त का जो परिधि होता है, परिधि का अभी मैंने फॉर्मूला आपको बताया क्या होता है, टू पाई आर होता है, तो टू का टू, पाई का मान बाईस बटा सात, और यहाँ पर हमारा आर, आर कितना आया, तो आर आया सात, यहाँ पर सात लिख दीजिए, सात सात काट दीजिए तो बाईस दूने चौवालीस, चौवालीस है कहीं पर, हाँ बिल्कुल है। कितना सिंपल क्वेश्चन, देखिए आप तो चुटकी बजाते बजाते सॉल्व कर लेंगे। आगे देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, सात सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त का क्षेत्रफल है, त्रिज्या दिया है, आर दिया है सात सेंटीमीटर, क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है, तो पाई का मान बाईस बटा सात और यहाँ पर आर स्क्वायर है, यानी कि सात गुना सात हो जाएगा, सात सात कट गया, यहाँ पर देखिए सात दूनी चौदह चार, हाथ में रहेगा सात दूनी चौदह एक पंद्रह, एक सौ चौवन, तो एक सौ चौवन है कहीं पर, हाँ एक सौ चौवन तो दिया है, हो गया। वृत्त के क्षेत्रफल का सूत्र अभी मैंने आपको बताया ना पाई आर स्क्वायर होता है, तो बस वही हमने लिख देंगे यहाँ पर। क्लियर हो गया तीन क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए आर त्रिज्या वाले अर्धवृत्त का परिमाप होगी। देखिए सर रटना नहीं है, अर्धवृत्त हमारा कैसा बनता है, ऐसा बनता है, तो यहां से यहां तक का ये जो पोर्शन है ये हमारा क्या है, वृत्त का आधा है, तो वृत्त का परिमाप होता है टू पाई आर, तो टू पाई आर का कर देंगे आधा, और यहाँ से देखिए यहाँ से यहाँ तक हमारा आर होता है, फिर यहाँ से यहाँ तक हमारा आर होता है, तो आर आर कितना हो जाएगा, टू आर हो जाएगा, तो टू टू कट जाएगा, तो बचा क्या, पाई आर जोड़ टू आर, तो है क्या कहीं पर ऐसा ऑप्शन, तो पाई आर जोड़ two r, option number A.
आर त्रिज्या वाले अर्धवृत्त का क्षेत्रफल सिंपल है, पाई आर स्क्वायर बटा दो, ये होगा हमारा आंसर, ठीक है। किसी अर्धवृत्ताकार खेत का व्यास इतना है तो उसका क्षेत्रफल है, देखिए व्यास दिया है, डी कितना दिया है 24 सेंटीमीटर, तो आर निकाल लीजिए, आर बराबर क्या हो जाएगा डी बटा दो, यानी कि चौबीस बटा दो, दो के दो बारह दूनी चौबीस, आया कितना बारह। उसका क्षेत्रफल निकालना है, अभी क्षेत्रफल का सूत्र देख लीजिए यहाँ पर है क्या है एक बटा दो गुना पाई, पाई का मान बाईस बटा सात और क्या है आर स्क्वायर, आर यानी बारह, तो बारह का स्क्वायर हो जाएगा यानी बारह गुना बारह। अब देख लीजिए इसको कर लीजिए, दो के दो और ये हो जाएगा दो छो के बारह, ठीक है। अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए, आपका हो जाएगा आंसर, ठीक है। देखिए यहाँ पर एक्चुअल में क्या क्या है, ये जो पाई के टर्म में आपका आंसर है, ठीक है, मतलब यहाँ पर पाई का मान आपको रखना ही नहीं है, आप पाई का पाई ही रखने दीजिए, पाई का पाई ही रहने दीजिए। मैं आपको एक बार फिर से समझा देता हूँ, यहाँ से देख लीजिए। डी हमारा चौबीस है, आर बराबर क्या होता है डी बटा दो, यानी कि चौबीस बटा दो, दो के दो, बारह दूनी चौबीस काट दिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखिए यहाँ पर जो क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है क्या होता है, एक बटा दो गुने पाई आर स्क्वायर होता है, ठीक है। तो एक बटा दो का एक बटा दो, पाई का मान पाई ही रहने दीजिए, कुछ आपको बैठाना नहीं होगा। आर स्क्वायर, आर की जगह पे क्या है बारह है, तो बारह गुना बारह करेंगे तो दो के दो, दो छो के बारह, और देखिए क्या हो गया बारह छो के बहत्तर, तो बहत्तर और ये रहा पाई, तो बहत्तर पाई आ गया आंसर, यानी ये जो ऑप्शन बी है ये रहेगा हमारा सही आंसर। क्लियर है, बात समझ में आया? कितना सिंपल आप देख सकते हैं, आप भी आसानी से बना सकते हैं। आगे देखिए, तो देखिए हमारे पास अगला क्वेश्चन क्या है कि किसी अर्धवृत्ताकार खेत का क्षेत्रफल 19.25 मीटर स्क्वायर है तो उसकी त्रिज्या है। देखिए यहाँ पर हमारे पास एक अर्धवृत्ताकार खेत है, ठीक है, और उसका जो क्षेत्रफल दिया गया है 19.25 दिया गया है, हमें इसकी त्रिज्या ज्ञात करनी है। तो किस प्रकार से ज्ञात करेंगे, देखिए बहुत ही सिंपल है। क्षेत्रफल दिया है तो क्षेत्रफल कितना दिया है लिख लीजिए, यहाँ पर 19.25 दिया गया है। क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, किसका क्षेत्रफल, तो अर्धवृत्त का क्षेत्रफल। तो अर्धवृत्त का क्षेत्रफल होता है एक बटा दो गुने पाई आर स्क्वायर, तो ये हो गया उन्नीस पॉइंट दो पाँच। क्लियर है। आगे देखिए यहाँ पर पाई का मान बैठा देते हैं पहले, तो पाई का मान होता है बाईस बटा सात, ये गुना आर स्क्वायर बराबर उन्नीस पॉइंट दो पाँच, ये कट जाएगा दो के दो, ग्यारह दूनी बाईस, तो ये हो जाएगा हो जाएगा हमारा ग्यारह बटा सात, तो ग्यारह बटा सात गुने आर स्क्वायर बराबर उन्नीस पॉइंट दो पाँच। यहाँ कुछ नहीं है तो एक मान लीजिए, इधर इधर गुना होता है, इधर इधर गुना होता है, ठीक है। यहाँ पर मैं कलर चेंज करके लिख के आपको समझा देता हूँ, देखिए यहाँ पर, ठीक है। तो आर स्क्वायर का आर स्क्वायर अभी छोड़ देते हैं जैसा वैसे ही, उन्नीस पॉइंट दो पाँच को सात से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा उन्नीस पॉइंट दो पाँच गुने सात हो जाएगा, बटा हमारा क्या हो जाएगा ग्यारह गुने एक करेंगे तो ग्यारह ही होगा। यहाँ पे देखिए अगर पॉइंट हटेगा ना तो नीचे हमारा क्या आएगा एक सौ आएगा। अब ये देखिए उन्नीस सौ पच्चीस जो आया ये ग्यारह से कटेगा, देख लीजिए ना ग्यारह का पड़ा में अगर कटेंगे उन्नीस सौ पच्चीस को तो कटेगा, देखिए ना ग्यारह के ग्यारह बचेगा आठ, ये खत्म। दो अगर यहाँ पर लिखते हैं तो 82 हो जाएगा, ये मतलब हमने इस प्रकार से इसको लिखा है, 82 हो गया तो ग्यारह सत्ते सतहत्तर खाएगा, तो यहाँ पर बच जाएगा हमारा पाँच। फिर यहाँ पर देखिए पाँच तो इसको अगर पाँच को लिखें तो हाँ ग्यारह का पड़ा पचपन तो खा जाएगा, तो ग्यारह पच्चीस क्या होता है पचपन होता है, तो ये तो हमारा कट गया, ठीक है। तो ग्यारह के ग्यारह और ये कट गया कितना बार में एक सौ पचहत्तर बार में। तो यहाँ से हम लोग बोल सकते हैं कि ये जो आर स्क्वायर आया कितना आया एक सौ पचहत्तर गुने सात बट्टा हमारा कितना आ गया, एक सौ आया। बात समझ में आया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आगे कैसे करेंगे हम लोग यहाँ पर, तो यहाँ पर इन दोनों का आप गुना कर दीजिए पहले 175 और अगर 7 को अगर हम लोग गुना कर देंगे, या फिर अगर हम लोग 175 को अगर इस प्रकार से डायरेक्ट अगर तोड़ देते हैं तो क्या मिलता है, इस चीज़ को आप देख लीजिए। ये तो सात एक आठ पाँच तेरह, पाँच का बड़ा हम डायरेक्ट कटेगा तो पाँच का बड़ा हम काट, अगर इसको अगर काटें तो क्या होगा, पाँच तीय पाँच तीय पंद्रह, पाँच तीय पंद्रह और पाँच पचे पच्चीस, फिर क्या हो जाएगा पाँच सत्ते पैंतीस, ये बचेगा। तो आप लिख सकते हैं यहाँ से आर स्क्वायर बराबर एक सौ पचहत्तर के बदले क्या लिख सकते हैं, पाँच गुने पाँच गुने सात गुने, और ये तो सात पहले से ही है तो लिख दिया हमने, बटा क्या हो जाएगा एक सौ हो जाएगा, ठीक है। अब ये सब मैं थोड़ा इरेज कर देता हूँ ये वाला चीज़, और यहाँ पर मैं आपको समझा देता हूँ, यहाँ से कलर चेंज कर लेता हूँ ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ में आया, ठीक है। देखिए अब क्या करेंगे, यहाँ पर आर का आर रखेंगे, ये जो स्क्वायर है ये इधर आएगा तो रूट हो जाएगा, तो क्या है पाँच गुने पाँच गुने सात गुने सात, और नीचे हमारा क्या है एक सौ है, तो क्या हो जाएगा देखिए दो दो पाँच में से एक तो पाँच आएगा, दो दो सात में से एक तो सात बाहर आएगा, और एक सौ का कितना होता है वर्गमूल दस होता है, तो पाँच सौ पैंतीस बटा दस, पैंतीस बटा दस, पैंतीस और दस को अगर भाग देंगे तो क्या होगा तीन पॉइंट पाँच, तीन पॉइंट पाँच कहीं पर भी है, आप बिल्कुल है, ये हो जाएगा आंसर। देखिए अगर आप आंसर को देखेंगे तो कितना सिंपल है, आप डायरेक्ट बोल देंगे सर ऑप्शन नंबर ए होगा, लेकिन बनाने में आपको इतना ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा, इतना ज़्यादा मशक्कत करिएगा तब जाके आपका बनने वाला है। तो समझ लीजिए आप अच्छे तरीके से, बहुत ही सिंपल है। यहाँ पर क्षेत्रफल दिया था तो हमने क्षेत्रफल लिख दिया, एक बटा दो पाई स्क्वायर फॉर्मूला था बैठा दिया, पाई का मान बाईस बटा सात रखा, दो से काट दिया तो बचा ग्यारह बटा सात, इस प्रकार से क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर दिया, पॉइंट हटाया, नीचे एक सौ आया, ग्यारह का से काटा तो एक सौ पचहत्तर आया, एक सौ पचहत्तर को जब हमने तोड़ा तो पाँच गुने पाँच गुने सात आया, ये सात पहले से था, फिर इसका हमने वर्गमूल निकाल दिया, कहानी खत्म, काम बन गया। बात समझ में आया। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि आर त्रिज्या वाले वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल, तो चतुर्थांश में क्या होता है सर हमको पता है ना कि एक बटा चार, ये चार है, ठीक है, एक बटा चार पाई आर स्क्वायर होता है, तो बस हो गया, एक बटा चार पाई आर स्क्वायर इसका सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है। ये वाला यहाँ पर ये पांच था हमारा ऑप्शन में, ये क्या था पांच था, ये चार था, तो यही होगा हमारा सही आंसर। बात समझ में आया, बहुत ही सिंपल है। आगे बढ़े, चलिए बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, यदि एक वृत्त की परिधि एवं क्षेत्रफल संख्यात्मक रूप से समान है तो वृत्त की त्रिज्या है। देखिए यहाँ पर एक वृत्त का परिधि और क्षेत्रफल समान है, तो वृत्त का जो परिधि होता है क्या होता है टू पाई आर होता है, और वृत्त का जो क्षेत्रफल होता है क्या होता है पाई आर स्क्वायर होता है। बात को समझ लीजिए, वृत्त का जो परिधि होता है कितना होता है टू पाई आर, क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, तो इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं ना, पाई आर स्क्वायर बटा टू पाई आर लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं, क्यों नहीं लिख सकते हैं। अब इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं पाई इंटू, ठीक है, आर स्क्वायर को क्या लिख सकते हैं आर इंटू आर लिख सकते हैं, और इधर हमारे क्या है टू पाई आर है। चलिए हम लोग यहाँ पर एक आर को यहीं पर जैसा है वैसे ही रहने देते हैं, इसका हम लोग सिंपल सा वैल्यू निकाल लेते हैं। तो आर बराबर क्या हो जाएगा, गुना है तो गुना का उल्टा क्या होता है भागा होता है, तो भागा में यहाँ पर क्या होगा, ये जो पाई और ये जो आर है ये नीचे आ जाएगा, पाई और आर ये नीचे आ जाएगा, आर आर कट जाएगा, पाई पाई कट जाएगा, तो बचा क्या दो बचा, यानी आर बराबर क्या हो जाएगा दो मात्रक। ठीक है, कितना सिंपल आप समझ सकते हैं, तो दो मात्रक इसका सही आंसर हो जाएगा। या फिर अगर आपको उतना कुछ भी नहीं करना है ना तो आप डायरेक्ट यहीं से कर सकते हैं। देखिए कैसे करेंगे, देखिए यहाँ से आपका पाई कटा, पाई कटा, आर कटा, आर कटा, तो बच क्या गया आर बराबर दो बच गया। आप डायरेक्ट यहाँ से सिंपल इस प्रकार से भी कर सकते हैं।
यहाँ पर देखिए क्या है आपका, यहाँ पर आर त्रिज्या वाले एक वृत्त के एक त्रिज्यखंड जिसका कोण पी डिग्री है का क्षेत्रफल है। देखिए यहाँ पर त्रिज्यखंड बोला गया है, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल क्या होता है आपको याद होगा। चलिए मैं एक बार इरेज कर देता हूँ फिर मैं आपको समझाता हूँ। यहाँ पर त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल पूछा गया तो क्या होता है क्षेत्रफल, थीटा बटा 360 डिग्री, ये होता है पाई आर स्क्वायर। और यहाँ पर थीटा का काम कौन कर रहा है, पी, तो ये हो जाएगा पी बटा 360 डिग्री और ये पाई आर स्क्वायर. एक भी ऑप्शन उस प्रकार से दिया है तो आप देख लीजिए, ऐसे तो दिया नहीं है लेकिन एक एक करके चेक करना पड़ेगा। चलिए सबसे पहले ऑप्शन ए को चेक करते हैं। देखिए यहाँ पर कुछ क्या होगा, देखिए दो के दो, दो नाम अठारह यानी कि नब्बे हो जाएगा, तो पी बटा नब्बे डिग्री, नब्बे तो कभी जिंदगी में होगा नहीं, ये तो होगा नहीं ऑप्शन। इसको देखिए अगर इसको काटेंगे तो ये 180 डिग्री होगा, ये भी ऑप्शन तो होगा नहीं। इसको ये तो कटेगा ही नहीं, तो इसको भी छोड़ दीजिए। इसको काटेंगे देखिए हो जाएगा 360 डिग्री, 720 है, इसको काटेंगे तो 360 डिग्री तो आ गया ना, पी बटा तीन सौ साठ डिग्री और ये पाई आर, पाई आर स्क्वायर. बहुत ही सिंपल तरीके से आपने बना लिया, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, आगे समझते हैं। आगे देखिए क्या है कि कोण थीटा वाली त्रिज्यखंड के संगत चाप की लंबाई, चाप का लंबाई क्या होता है पता होगा आपको, थीटा बटा तीन सौ साठ degree into two pi R. एक भी ऐसा ऑप्शन दिया है, बिल्कुल दिया है, देख लीजिए ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है। आगे देखिए कोण थीटा वाले त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल क्या होता है, थीटा बटा तीन सौ साठ डिग्री पाई आर स्क्वायर होता है। बस कितना सिंपल है, हर एक क्वेश्चन बन रहा है। आगे देखिए क्या है, आर त्रिज्या वाले वृत्त का परिमाप लिखना है तो वृत्त का परिमाप क्या होता है, टू पाई आर होता है, तो आप लिख दीजिए टू पाई आर. चौदह सेंटीमीटर त्रिज्या वाले अर्धवृत्त का क्षेत्रफल, अर्धवृत्त का क्षेत्रफल पहले आपको फॉर्मूला जानना होगा, क्या होता है, एक बटा दो गुने पाई आर स्क्वायर. इस फॉर्मूला का यूज करके आप बना सकते हैं। ये देखिए जो कि इंपॉर्टेंट है क्या है, डी व्यास वाले अर्धवृत्त का क्षेत्रफल होता है। यहाँ पर देखिए डी व्यास बोल दिया है, मतलब यहाँ पर जो क्षेत्रफल आएगा ना ये व्यास के टर्म में आने वाला है, इस बात को आपको समझ लेना है। तो देखिए अर्धवृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, एक बटा दो गुना पाई आर स्क्वायर होता है। और यहाँ पर पहले तो हमें व्यास के टर्म में लिखना है, ठीक है। और मैंने आपको बताया था कि एक जो व्यास होता है ये टू are के बराबर होता है, तो आर बराबर क्या हो जाएगा, डी बटा दो हो जाएगा। सिंपल से आपको कुछ नहीं करना, एक बटा दो का एक बटा दो रहने दीजिए, पाई का पाई रहने दीजिए, और ये जो आर है ना, आर के जगह पे ये डी बटा दो बैठा दीजिए। तो यहाँ पर बैठा देने से क्या हो जाएगा, ये स्क्वायर है, मतलब डी बटा दो डी बटा दो दो बार लिखेंगे तो बस सिंपल से आपको दो बार लिख देना है, ठीक है। तो डी बटा दो डी बटा दो हमने दो बार लिख दिया। अब देखिए दो के यहाँ पर दो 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 गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। तो एक बटा आठ पाई का पाई, और ये डी डी क्या हो जाएगा, डी का स्क्वायर, तो एक बटा आठ पाई डी स्क्वायर वही दिया हुआ है, देख लीजिए आप, ठीक है। एक्चुअल में ऐसा लिखा है पाई डी स्क्वायर और नीचे आठ लिखिए, ऐसा लिखिए या फिर ऐसा लिखिए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, तो बस ऐसे बनेगा। समझ में आया कि नहीं आया? इस क्वेश्चन को देखिए, डी व्यास वाले वृत्त का परिमाप, तो वृत्त का परिमाप क्या होता है, टू पाई आर होता है, ठीक है। तो टू का टू, पाई का पाई, और आर, आर माने क्या होता है, डी बटा दो होता है, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, डी बटा दो लिखेंगे तो दो दो कट जाएगा, तो बचेगा क्या, पाई गुना डी, तो पाई डी हो जाएगा। तो सिंपल से आप लिख सकते हैं ना पाई डी। अर्धवृत्त का परिमाप इतना है तो उसका व्यास कितना होगा, ठीक है।
सिंपल क्वेश्चन है, बना के मैं आपको दिखा देता हूं, जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है, फिर लेक्चर फिनिश, ठीक है। यहाँ पर देखिए अर्धवृत्त का परिमाप दिया है, तो अर्धवृत्त का परिमाप क्या होता है, मैंने आपको बताया वृत्त का परिमाप क्या होता है, टू पाई आर, ठीक है। वृत्त का परिमाप क्या होता है, टू पाई आर बटा दो जोड़ क्या करते हैं, टू आर इसमें ऐड कर देते हैं, तो टू टू कट जाएगा तो बचेगा क्या, पाई आर जोड़ टू आर, क्लियर है, पाई आर जोड़ टू आर बराबर कितना दिया है यहाँ पर देख लीजिए, छत्तीस दिया है, तो छत्तीस लिख देंगे। यहाँ से हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ से हम लोग कर सकते हैं आर कॉमन ले सकते हैं, आर अगर कॉमन ले लेंगे तो क्या बचेगा, पाई जोड़ टू बराबर छत्तीस, ठीक है। और पाई का मान कितना होता है आपको पता ही होगा, बाईस बटा सात होता है, तो यहाँ पर आप बैठा दीजिए, क्या बैठा दीजिए, बाईस बटा सात जोड़ दो बराबर छत्तीस, कुछ नहीं तो एक मान लीजिए यहाँ से, ठीक है। आप इसको देखिए सात और एक का एलसीएम कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा बाईस और यहाँ पर हो जाएगा चौदह बराबर क्या हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा। फिर देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, आर बराबर क्या हो जाएगा, तो बाई यहाँ पर देखिए आर का आर होगा, ठीक है, यहाँ पर ब्रैकेट माने क्या गुना होता है, और बाईस और चौदह को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, छत्तीस बटा सात, और यहाँ पर बराबर में क्या है, छत्तीस है। तो आप इसको सॉल्व कर लीजिए, तो आर बराबर देखिए कुछ नहीं, तो यहाँ पर एक है, इधर इधर गुना इधर गुना, तो यहाँ पर छत्तीस गुने क्या हो जाएगा, सात हो जाएगा, और यहाँ पर एक गुना छत्तीस हो जाएगा, छत्तीस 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 कट गया, तो आर बराबर बचा क्या, सात बचा। देखिए आर बराबर क्या बचा, सात बचा, लेकिन हमें यहाँ पर डी निकालना है, तो डी बराबर क्या होता है, डी क्या होता है, दो आर के बराबर होता है, तो दो का दो और आर का माने सात होता है, दो सत्ती चौदह। कितना सिंपल आप देख लीजिए, कितना सिंपल आप देख सकते हैं। बात समझ में आया? तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है, थोड़ा धैर्य रखना पड़ेगा, थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा, और हर एक चीज़ को आपको अच्छे तरीके से सोच समझकर और बहुत ही सावधानी पूर्वक आपको बनाना है। ये नहीं कि हड़बड़ा कर बना दिए, जैसा मन किया वैसे बना दिए, तो अब वो ऐसा होने वाला नहीं है। आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ समझ के बनाना है, जैसा क्वेश्चन दिया जाएगा उसी के अकॉर्डिंग आपको आंसर देना है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।